फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंगफली को छाछ में रात भर भिंगा के उसको नमक में भुनने वाला रेसिपी, जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं मुझे लगा। अगर आप खट्टा खाने के शौकीन हैं तो शायद आपको पसंद आए। ये दही को हम एकदम अच्छा से मथ के छाछ बना दिए। उसमें सौ ग्राम हम मूंगफली डाल दी, यानी छोटी कटोरी से एक कटोरी भर के इसको बारह घंटा के लिए हम फुला देंगे। इसमें एक चम्मच नमक दीजिएगा, नमक से इसमें स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। लेकिन आप बिल्कुल मत बनाइएगा क्योंकि आप बिल्कुल मज़ा नहीं आया इसको बनाने में। आप नमक वाले हल्दीराम खाए होंगे, मसाले वाला, पीनट्स वाला मूंगफली खाए होंगे, उसका सभी रेसिपी अच्छी है, लेकिन ये बिल्कुल अच्छी नहीं, इसलिए हम रिक्वेस्ट करेंगे आप नहीं बनाएँ। मुझे लगा था कि बहुत ही अच्छी बनेगी क्योंकि नया नया चीज़ ट्राई करते रहना चाहिए, इसलिए हमें ट्राई की, लेकिन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। थोड़ा खट्टा खट्टा लग रहा था, बहुत सारा इसमें हम मसाला डाले हैं, तो थोड़ा सा ठीक लगा, लेकिन इतना अच्छा नहीं लगा। लेकिन फिर भी रेसिपी हम डाल रहे हैं। बारह घंटा के लिए इसको ढक दे अच्छा तरह से, थोड़ा दाना इसका खिल के बड़ा हो जाएगा। बारह घंटा हो चुका है। अच्छा तरह से हम इसको छान लेंगे और छान के अच्छा तरह से पानी से खूब धो देंगे ताकि जितने छाछे अच्छा से हट जाए, सिर्फ इसमें बादाम रह जाए। हम इसमें न, इसको नमक में भुनेंगे, बिल्कुल बालू यूज नहीं करेंगे क्योंकि बालू से अच्छा टेस्ट नहीं आता है, चिपक जाता तो मुंह में कर कर लगेगा, लेकिन नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए नमक से भुनेंगे। हल इस तरह से हम देखिए फ्रेश से धो दिए हैं, नल में ले जा कर के अच्छा से दिखा रहे हैं आपको, साफ़ हो गया है। और नमक बहुत तेज़ में गर्म कर चुके हैं, पाँच से दस मिनट तक एकदम पूरा हीट कर दीजिए, गर्म कर दीजिए, तब इसमें बादाम डाल दीजिएगा। बादाम फूटेगा, देखिएगा अच्छा से खिले लगा, बड़ा भी हो जाएगा। पूरा हीट में ही भूंजिएगा, आँच को बिल्कुल धीमा मत कीजिएगा, जितना तेज़ आँच रहेगा उतना ही भूंजिएगा तो बहुत बहुत मोटा मोटा दाना हो जाएगा, अच्छा से फूटने लगेगा। पाँच से छः मिनट के अंदर पूरा फूटने लगेगा, मोटा मोटा दाना हो जाएगा और सब नमक एकदम अलग हो जाएगा। तो समझ जाइए कि आपको भुना चुका है और सौंधा सौंधा खुशबू आने लगेगा। लेकिन फिर भी आप इसे नहीं बनाइएगा क्योंकि हमें तो नहीं अच्छा लगा। आप शायद ट्राई कर सकते हैं, अगर आप खट्टा खाने के शौकीन हैं तो शायद आपको पसंद आ जाए। थोड़ा कसकस के फूट रहा है, इसलिए यहाँ पे ढक्कन हमें यूज किए हैं ढकने के लिए, क्योंकि छींटा पड़ेगा ना तो जलने का डर रहता है, इसीलिए। अब एक बार इसे बनाइएगा, खाइएगा, अगर आपको पसंद आ जाता है भी हमारे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा, मेरे बच्चों को भी नहीं अच्छा लगा, सिर्फ जैसे तैसे मैं खाई, क्योंकि वेस्ट मैं नहीं कर सकती मूंगफली, क्योंकि मूंगफली में तेल होता है, इसलिए मैं ढेर सारा मसाला इसमें डाल के मैं खा चुकी हूँ। इसलिए हम ये वीडियो डाल रहे हैं ताकि आप बनाने का गलती ना करें। छाछ वाला मूंगफली बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है।
क्योंकि बहुत अच्छा अच्छा डिश हम लोग को ट्राई करना पड़ता है, आपको दिखाना पड़ता है। जो अच्छा डिश है, अब तक हम जितना चीज़ बना हमको बहुत ही अच्छा लगा। हम बहुत प्रेम से खाएँ, आपको आपके साथ शेयर भी किए हैं। लेकिन ये शेयर कर रहे हैं ताकि आप ये गलती करके भी ना बनाएँ। सही रास्ता दिखाना मेरा फ़र्ज़ है, जो कि हम आपको बता रहे हैं। इस तरह से अच्छा से तेज़ आँच में इसे भूनते जाइएगा और बहुत ही खस्ता भी बनता है, बहुत क्रिस्पी बनेगा एकदम, कुरकुरा हो जाएगा। इस तरह से लगातार हम लोग इसे भूनते जाएँगे, चलाते जाएँगे। अगर एक तरफ़ का छोड़ दीजिएगा तो जलने लगेगा ना, इसलिए लगातार हमें चलाना पड़ता है। लगातार ही आपको चला के दिखा रहे हैं ताकि जले नहीं अच्छा से एकदम मोटा मोटा दाना हो जाए। और नमक में भुनाएगा तो स्वाद तो अच्छा आता है। इसलिए जब भी अगर कोई भी चीज़ आप भुने तो नमक में ही भुने, बालू का यूज़ बिल्कुल ना करें, क्योंकि बालू से ना मुँह थोड़ा टेस्ट ख़राब हो जाएगा, कर होने लगता है। और नमक तो सभी खाते हैं, इसलिए नमक अच्छा होता है। बड़ा बड़ा हो गया, इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं कि देखिए दाना एकदम बड़ा बड़ा इसका हो गया है, क्योंकि रात भर ये बारह घंटा फूला तो बड़ा तो होगा ही। और देखिए इसका छिलका भी निकल रहा है भूनते भूनते, इसका मतलब ये रेडी हो चुका है। देखिए अच्छा से निकल चुका है इसका छिलका। और नमक में इसका छिलका रहता भी नहीं, हल्का सा पंखा वगैरह से हौक दीजिएगा ना, सारा छिलका इसका उड़ जाता है, क्योंकि बहुत ही हल्का होता है। हल्का गर्म ही रहेगा तो दोनों हाथों से मसल के इसका छिलका निकाल दीजिएगा आप। झंझरा की सहायता से हम देखिए इसको दिखा रहे हैं आपको। इसी तरह से निकाल देंगे और सरसी से हम पकड़ के पूरा बा नमक इसका उझल देंगे तो एक बार में निकल जाएगा। तो धीरे धीरे करके निकालिएगा तो जलने का डर रहता है, बादाम जल जाएगा। इस तरह से हम निकाल दिए एक बार में ही और इसको इस तरह से छन्नी से छान देंगे ताकि सारे नमक गिर जाए। ज़्यादा बर्तन भी नहीं गंदा हुआ है, अच्छा से निकल भी गया है। ये देखिए, अब इस तरह से फिर दोबारा वही काम करेंगे हम, फिर से इसे भूनेंगे तेज़ आँच पर।
सब भुना गया है, अब इसको दोनों हाथों से मसल देंगे ताकि अच्छा से इसका छिलका निकल जाए। हल्का सा फूक मारिएगा तो सारे छिलके उड़ भी जाएँगे इसका, चाहे फिर इसको हिला भी दीजिएगा तो उड़ जाएँगे। तभी इसमें मसाला हम लोग यूज़ करेंगे, डालेंगे। देखिए छिलका एकदम हल्का सुसुम ही रहेगा तो आप हाथ से मसल दीजिएगा, गर्मा गर्म मत मसलिएगा, हाथ जल जाएगा। इस तरह से देखिए सारे छिलके भी निकल चुके हैं, देखने में बहुत सुंदर लग रहा, खाने में नहीं अच्छा लगा। चलिए इसमें मसाला मिलाते हैं हम लोग। एक चम्मच भर के हम तेल डाले हैं, कड़वा तेल दीजिएगा, कच्चा तेल दीजिएगा इसमें। काला नमक दिए छोटी चम्मच से आधा चम्मच, गोलकी पाउडर कूट के दिए आधा छोटी चम्मच, मिर्ची पाउडर छोटी चम्मच से आधा चम्मच से थोड़ा सा कम, थोड़ा सा कम। तीखा खट्टा है, खट्टा है तो तीखा रहेगा तब मज़ा आएगा। अच्छा से इसको मिला देंगे, तेल में तेल डालते के साथ ही चिपक जाएगा अच्छा से। हो सके तो आप चाट मसाला वगैरह भी डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। चलिए आपको टेस्ट करके दिखा रहे हैं, बहुत ही अच्छा तो नहीं लगा है इसलिए मत बनाइएगा।